दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल के इंटरनेट का स्पीड क्या है, कनेक्टिविटी क्या है, सर्वर क्या है, दोस्तों सारी चीज आप अपने मोबाइल से ही खुद चेक कर सकते हैं कि आपका इंटरनेट का क्या पोजीशन है, कैसा आपका इंटरनेट है, तगड़ा है नहीं है, बेहतर है नहीं है, क्या उसकी कनेक्टिविटी है, क्या उसका स्पीड है, X Y Z downloading uploading सब कुछ आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो दोस्तों करेंगे आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही में दोस्तों बेल आइकन को प्रेस कर दें क्योंकि आने वाली वीडियो इस टाइप की आपको सबसे पहले मिलेंगे। तो आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आपको अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है और ओपन करने के बाद से दोस्तों एक मैं आपको एप्लीकेशन बता रहा हूं, वो एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करना है। तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ दोस्तों स्पीड टेस्ट। स्पीड टेस्ट यहाँ पे टाइप करते ही दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कई सारे स्पीड टेस्ट मीटर आपको मिल जाएंगे, मगर दोस्तों जो मैं आपको एप्लीकेशन बता रहा हूँ उसी एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करना है। दोस्तों यहाँ पे जो सेकंड वाला एप्लीकेशन है मैं इसको ओपन कर देता हूँ। ये आप इसका लोगो देख सकते हैं, ये इसका लोगो है। दोस्तों इसी एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करना है। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूं अब इसको ओपन करके कि आप सब कुछ इससे कैसे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर लीजिए। ओके पे क्लिक होते ही दोस्तों आपको ऐसा इंटरफेस मिलेगा। दोस्तों अब यहाँ पे आपको गो पे क्लिक कर देना है। गो पे क्लिक होते ही यहाँ पे दोस्तों आप नीचे देख सकते हैं किस कंपनी का आपका जो इंटरनेट है वो है, वो आपको यहाँ पे दिखा देगा। अब दोस्तों यहाँ पे ये जो है सबसे पहले आपका डाउनलोडिंग बता रहा है कि कितनी एमबी स्पीड आपकी डाउनलोडिंग का है आपके इस मोबाइल के इंटरनेट का। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इकतीस दशमलव पाँच एम बी जो इंटरनेट है ये हमारा डाउनलोडिंग है। अब दोस्तों ये जो अभी जो ये मीटर चल रहा है ये अपलोडिंग का चल रहा है। दोस्तों इसको कंप्लीट हो जाने दीजिए, उसके बाद मैं आपको कुछ और इसमें जो ज़रूरी चीज़ें हैं मैं आपको बताता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो अपलोडिंग है वो 2.94 मतलब कि लगभग 3 एमबी जो है हमारा अपलोडिंग है। दोस्तों डाउनलोडिंग क्या होता है और अपलोडिंग क्या होता है। दोस्तों जिस फाइल को हम डाउनलोड करते हैं वो फाइल की स्पीड, अगर ये डाउनलोडिंग की स्पीड अच्छी है, अगर किसी फाइल को हम डाउनलोड करते हैं तो वो फाइल बहुत अच्छे से डाउनलोड हो जाएगा। और दोस्तों अगर आप अपने मोबाइल से किसी फाइल को किसी सर्वर में अपलोड कर रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए मैं YouTube पे वीडियो बनाता हूं तो मैं YouTube पे अगर कोई वीडियो अपलोड कर रहा हूं, अगर दोस्तों यहां पे डाउनलोडिंग इकतीस दशमलव पाँच एम बी है और यहां पे दोस्तों अगर अपलोडिंग जो है वो ज़ीरो है, दोस्तों वो जो मेरा फाइल है वो अपलोड नहीं होगा। दोस्तों आपके फाइल को अपलोड होने के लिए यहाँ पे अपलोडिंग स्पीड मोस्ट है और दोस्तों जो आपको फाइल को अपने मोबाइल में डाउनलोड करना है उसके लिए ये आपका डाउनलोड स्पीड मोस्ट है। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो नीचे लाइन जो चल रहे थे, अभी जब स्पीड मीटर जब चल रहा था तो यहाँ पे आपको ये देख सकते हैं एक ब्लू कलर का है, एक ग्रीन कलर का है, ये जो लाइन है ये दोस्तों ये लाइन जो है ये जितना टेढ़ा मेढ़ा रहेगा मतलब कि उतना खराब आपका इंटरनेट है। मतलब कि जो आपका इंटरनेट है वो बहुत ज़्यादा फ्लैक्चुएट कर रहा है, वो बहुत मतलब कि कभी तेज़ हो रहा है कभी धीरे हो रहा है। तो दोस्तों उससे क्या होता है कि ना ही डाउनलोडिंग बेहतर होती है और ना ही अपलोडिंग बेहतर होती है। भले यहाँ पे स्पीड आपको इकतीस एम बी दिखा रहा है मगर वो अच्छे से आपका वर्क आपके मोबाइल में नहीं करेगा। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है पिंग। दोस्तों पिंग क्या होता है, ये एक कनेक्टिविटी सर्वर है। दोस्तों आप जब किसी वेबसाइट को ओपन करते हैं तो उस वेबसाइट की कनेक्टिविटी को जो ये कनेक्ट करता है ये उसका स्पीड है। उसका जो स्पीड है वो इस समय संतावन मिली सेकेंड है। दोस्तों ये जितना ज़्यादा रहेगा उतना आपका जो किसी भी वेबसाइट को ओपन करेंगे तो वो उतना लेट से ओपन होगा। और दोस्तों ये पिंग जो कनेक्टिविटी है ये जितना कम रहेगा, जैसे सत्तावन है, फोर्टी है, चालीस हो गया, बीस हो गया, ये जितना कम से कम रहेगा उतना तेज़ी से वो वेबसाइट ओपन होगा। तो दोस्तों अगर आप भी अपने मोबाइल में इंटरनेट यूज़ करते हैं, अगर किसी कंपनी का ब्रॉडबैंड यूज़ करते हैं और वहाँ से आपको बताया जाता है कि इतने एमबी हमारा स्पीड है, ये है वो है, तो आप फटाक से अपने मोबाइल में वाईफाई से कनेक्ट करके और उनके इंटरनेट का आप तुरंत सारा डेटा आप एनालिसिस कर सकते हैं कि उनके इंटरनेट की स्थिति क्या है। और दोस्तों आप अपने मोबाइल में बहुत सिंपल तरीके से आप चेक कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप यहाँ पे, अभी तो मैंने ये इंटरनेट के इससे मेरे चल रहा है, अब दोस्तों ये मैं यहाँ पे अपना वाईफाई को कनेक्ट कर देता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों मेरे घर पे मेरा ब्रॉडबैंड लगा हुआ है, रेलटेल का मैं ब्रॉडबैंड भी चलाता हूँ। अब मैं दोस्तों इसको कट कर देता हूँ। कट करते ही दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी एयरटेल लिख रहा था, अब यहाँ पे रेलटेल लिख के आ गया है। अब दोस्तों मैं यहाँ पे गो पे क्लिक कर देता हूँ। गो पे क्लिक होते ही दोस्तों आप ये देख सकते हैं ये जो मेरा रेलटेल का इंटरनेट है ये पाँच एम बी इसका मैं डाउनलोडिंग स्पीड लिया हूँ और दोस्तों दोस्तों जो इसका अपलोडिंग लिया हूँ वो भी मैं पाँच ही एम बी लिया हूँ। दोस्तों आप इस इंटरनेट में और उस इंटरनेट में आपको अंतर क्या दिखेगा, उससे उस इंटरनेट से इस इंटरनेट का जो डाउनलोडिंग है वो कम है, मगर जो इसका जो कनेक्टिविटी है यहाँ पे देख सकते हैं जो पिंग है उसका 57 था बट इसका 39 मिली सेकेंड है। और दोस्तों यहाँ पे जो इसकी लाइनिंगें दिख रही हैं आपको वो बिल्कुल टेढ़ी मेढ़ी थी और जो इसकी लाइनिंग है वो बिल्कुल एकदम एक्यूरेट सीधी है। तो दोस्तों जितनी ये जो ये जो पिंग है वो जितना कम रहेगा और ये लाइनिंग जितनी सीधी रहेगी उतना बेस्ट आपका इंटरनेट चलेगा, चाहे वो आपकी डाउनलोडिंग दो एम बी हो, तीन एम बी हो, चार एम बी हो, पाँच एम बी हो, चाहे वो एक एम बी ही क्यों ना हो। और दोस्तों अगर आपकी डाउनलोडिंग या अपलोडिंग बीस एम बी, पच्चीस एम बी, तीस एम बी है और आपकी जो पिंग है ये आपका ज़्यादा है और जो ये आपकी जो लाइनिंग है, सर्वर की लाइनिंग है, ये बिल्कुल टेढ़ी है, तो मतलब कि दोस्तों आपका इंटरनेट बहुत ही ख़राब है। तो दोस्तों आप भी अपने मोबाइल में अपने इंटरनेट को ऐसे एनालिसिस ऐसे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, इस टाइप की वीडियो आपको सबसे पहले मिलेंगी। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।